हाई विचमारी वेल्कम बाग ते चानल शिप्रामिश्रा दिस शिप्रामिश्रा और होप यू गाइज आ दूइंग तो कह देना कोशिश करने वालों की हार नहीं होती कितने भी चैलेंजिस आजा है हम सामने कड़ें रोग नहीं सकता कोई अकर हम डिटर्मेंट है तो बस वह हमारे साथ में आज हो रहा है और मैं पूरी कोशिच करूंगी कि यह लेक्चर आप तक डेलिवर कर राकर ही रहूं आपके लिए एस डी सी चीट शीट भी बना दी है यह जो शीट से ही आपकी मदद करते वाली है पूरे के पूरे इंग्लिश को रिवाइस करने के लिए कम स आंसर राइटिंग के अंदर तो फटा-फट से पूरी इंग्लिश को खतम करने के लिए हो जाते हैं तैयार पूल-ओन एनरजी और जोश के साथ में तो पहरा चैप्टर हम करने वाले हैं जिसे लिखा है और पॉन्स डॉड़िट ने यहां पर दो लोग है जिनके बारे में पर हमें बताते हैं कुछ चीजे सिखाते है पहले तो में देख लेते हैं कि बर्लिन से स्कूल में अब से बढ़ाई जाएगी और जैसे ये सारे लोगों को इनहें इसा उटा हुँ हो जाते हैं इन सब के यहां पर गलती है, यह चीज MML सब को realize कराते हैं, and finally, इस realization के बाद में सारे के सारे लोग अपनी country को respect पे करने के लिए, एक last lesson के अंदर इखटे होते हैं, जुटते हैं, अपनी respect अपना gratitude express करने के लिए MML के 40 सालों के लिए, सब लोग इखटे हो जाते हैं, MML यहां पर सब को यह पार्ट पढ़ाते हैं कि हमारी language कितनी ज़्यादा important है, कितना important है, उसे guard करके रखना तक हम इस यूरो प्रिजन से हमेशा और हमेशा free हो जाए, यह last lesson हमें बहुत कुछ सिखाता है, जैसे कि हमारी identity और हमारा culture बहुत ज़्यादा important है, हमारी mother tongue हमारी identity बनाती ह education किसी भी operation को fight कर सकता है, हमारे अंदर एक human tendency होती है कि हम procrastinate करते रहते हैं, चीजों को कल तक प्रावते रहते हैं, इसके साथ साथ में कभी कभी जब चीज़ें हमारे पास बहुत ज़्यादा होती हैं, तो हम उनकी value नहीं करते हैं, खुपसूरती से teacher student relationship को भी यहाँ पर द character आपको friends देखने को मिलेगा और MML देखने को मिलेंगे, friends एक चोटा सा school boy है, अपने school से दूर भागता है, studies से दूर भागता है, बाहर समय बिताना उसे बहुत पसंद है, इदर उदर के कामों में टांक डाना बहुत पसंद है, MML को से डरता है, बहुत ही sensitive है, friends को last day पे प है, लोगों को अपने डंडे की नोग पे रखते हैं, बहुत strict है, कोई भी चीजों को कल पर टाते रहते हैं, teaching को इतना seriously नहीं लेते हैं, 40 साल तक उन्होंने country को serve किया है, emotionally strong है पर कभी कभी sentimental भी हो जाते हैं, अपनी mistakes को accept करने की खूबी इनकी अंदर है, और अपनी language से बे linguistic, चॉवनिजम में आप language को किसी और के उपर तूब देते हो, जैसे की Berlin ने किया अलचाज और लोरेन के साथ में, आपको next chapter देखने को मिलता है, लॉस्प्रिंग जिसे लिखा है, अनीज जंग ने, खास बात इस chapter की ये है, कि इस stories of stolen childhood नाम की एक किताब का excerpt है, यहां पर स साइब की स्टोरी जिसमें साहिब एक रैक पिकर है, ढाका से आया हुआ है, और डिली में सीमा पूरी नाम की एक जगे पर रहता है, दस हजार रैक पिकर के साथ में, जहां पर basic amenities भी नहीं को नहीं मिलती है, इनके पास इतना पैसा भी नहीं है, कि पैर के अंदर चपल तका हुआ है, क्योंकि आखिर कारीश होते है जब छाय जो चाय कर सकते हैं, पती है इनके बारेएक प्ता चलते हैं, पता चलता है कि साहिप की बहुत सारे ख्वाब हैं है,, यहां है जाता है यह सब तो उसे मिलता है पर उसका carefree look जो है वो जा चुका है मुकेश की अगर हम बात करते है तो फिरोजाबाद से बिलॉंग करता है बैंगल मेकर्स की खांदान से बिलॉंग करता है फिरोजाबाद जो की glass blowing industry का center है वहाँ पर सारे के सारे लोग बैंगल मेकिंग ही करते रहत एक तरफ सावकार से लेकर politicians तक सारे लोग उने exploit करने पर तुले हुए है और दूसरी तरफ यह बैंगल मेकर्स इस exploitation से बाहर भी नहीं निकल सकते किसी के अंदर हिम्मत ही नहीं है कि से बाहर निकल पाए इसलिए जब मुकेश अनीज जंग को बोलते हैं कि वह motor mechanic बनना चाह आप में विश्चिस साइकल ड्रीम देखने की अबिलिटी ना होना और दुनिया एक तरफ ऐसे लोग है जो exploit करते हैं दूसरी तरफ ऐसे लोग है जो exploit होते हैं आपको यह सारा तीम यहां पर देखने को मिलेगा इसके बाद में आपको यहां पर इस्तमाल कर सकते हो इन वर् साहिब और दूसरा है मुकेश साहिब एक ड्रीमर है उसको पढ़ाई करना पसंद है और पढ़नी सकता वह आजाद है मौनिंग बड की तरह है उसका नाम आइरॉनिक है उसे टैनिस बहुत पसंद है एक रैक पिकर है डाका से आया हुआ है केरिफ्री है पर उसे exploit किया गया ह मुकेश भी एक ड्रीमर है एक determined इंचान है अपने आप में बरोसा रखता है बहुत ही हमत वाला है एक बैंगल मेकर है hard working है इसके साथ साथ में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा चैप्टर डीप वाटर जिसे लिखा है विलियम डगलस ने खास बात यह इस चैप्टर की की से वह comfortable होने लग गए थे उनके साथ एक misadventure हुआ एक बुली आया और आकर उन्होंने विलियम डगलस को पानी के डीपर एंड में डाल दिया था वहां पर भी उन्होंने अपना determination नहीं हारा उन्होंने fight किया बाहर निकरने का पर फिर भी वह बाहर नहीं निकल पाए थे उ फोड़ा भी exertion उनके उपर आता तो उनके पाउ पारलाइस हुजाते उनका पेट खराब हुजाता यह mentally और फिजिकली उन्हें टॉट्चर करने लग गया था and that is why विलियम डगलस ने अभी डिसाइड किया कि विस हैंडिकाप के साथ नहीं जीएंगे और एक उक्टोबर उ उनको अंदर satisfaction आए and finally बहुत बार यह vestiges जो है ते टेरर के वो लोटते थे पर उनका सामना करते थे उन्हें हरा देते थे finally जब उन्होंने अपने डर को हरा दिया तो उन्हें release फीर हुआ ऐसा लगा जैसे कि अब वो आजाद हैं जो चाहे वो कर सकते हैं उन्होंने हमें बताया कि हमें डर तो मौत से लगता है और हमें अगर डरना चाहिए तो डर को हराना चाहिए क्योंकि मैंने यहां पर मौत औ कि अंदर इच्छा ही कुछ भी सीखने की यहां पर अवर्जन डर को लेकर हमारे बात की श्योंति को ले Tonight यह मौत के कई यह और फीर इंग ऑर क्वे कि अमुंत के इंध्य को हाराना पर सबते बंक्र 55 जुकि एक aspirant है उनके अंदर determination है वो गड़ते हैं पानी से पर बहुत ही diligent है persistent है hard नहीं मानेंगे hard working है sensitive है एक बहुत अच्छे learner है fighter है उनके अंदर willpower है वो brave है courageous है दुरड है और patient है जितना मर्जी उन्हें टाइम लगे पर अगर वो उनको डर को हराना है तो डर को हरा कर ही रहेंगे आप कुछ words जो अपने answers के अंदर use कर सकते हो वो है treacherous, misadventure, bruiser, oblivion, piece by piece, vestiges, all we have to fear is fear itself सबसे जादा बड़ी problem बच्चों को यह आती है कि उन्हें पानी के नाम याद नहीं होते हैं तो आप तीन तरीके के पानी के नाम याद कर सकते हो सबसे पहला casket waterfall जहां से उन्हें अंदर यह विल आया था कि नहीं मुझे भी अभी सारे के सारे water सबसे इंपर और इंसान है जो कि इदर उदर करता रहता है इसके साथ में उससे कभी भी इतना इसा नहीं है कि उसके उसने इतना कमाली है कि उसके दो वक्ता हो गजारा हो गया इसी वजह से चोरी-चिकारी करनी पढ़ती है कभी-कभी वह भीग भी मांग लेता है अब ऐसे के अंदर वह विचारा इतना जदा अकेला है कि सिर्फ और सिर्फ कुछ ना कुछ सोचता रहता है एक दिन उसके दिमाग के अंदर एक थौट आता है जहां पर वो जाकर रहने की जगह मांगता है crofter उसे allow भी कर देता है in fact बहुत generously उसे treat करता है पर वो क्या करता है crofter के साथ में धोका वो उसके घर पर ही चोरी करता है और भाग जाता है अपनी smartness से please होकर वो एकदम forest की तरफ चला जाता है पर उसे तो क्या पता था कि वो एक trap में फसने वाला है क्योंकि इसके बाद में वो इस forest से निकल नहीं पाता है उसे जैसे ही एक iron works मिलता है वो वहाँ पर जाता है और वहाँ पर एक iron master आता है जो उसे mistake कर लेता है अपने एक दोस के नाम से वो मना नहीं करता है उसे लगता है कि थोड़े बहुत पैसे मिल जाएंगे बट देन उसके बाद में वो पैसे तो नहीं देता है उसे घर के उपर घर पे invite करता है वो मना कर देता है तो वो अपनी बड़ी बेटी है इडंडा को बेचता है जिसनने जिसके कंपशन से कुछ हो कर रैत राप सेलर उसके साथ में घर्टो चला जाता है अब उस complaint किया क्रिस्मस के लिए यहां पर रखनाइए उसकी और छो काइननेज उसका कंपास्शन देखकर वो एकदम से इंट्रीग पील करता है कि आखिरकार ऐसा क्यों कर रही है जिए अराम से एक क्रॉफटर के घर पर चओरी करने वाला itsuran दर्ड लगता है कि उनकी घर पर बी चोरी हुई होगी ड़ लगता है कि कई उसका भरोसा नहीं टूट जाएगा पड जासी जाते है तो पता चलता है कि लेफ नहीं चुर एंसे ळी के अंदर उसने एक rat trap, rat trap के अंदर 30 kroner और एक letter डाला है, इसके अंदर ये लिखा हुआ था कि तुमने मुझे captain के जैसे treat किया, तो मैं तुम्हें आज embarrassed नहीं करूंगा, ये 30 kroner उस cropter को दे देना और ये rat trap उस rat की तरफ से जिससे तुमने redeem किया है, तो हमें इससे क्या पता अदला जा सकता है, redeem किया जा सकता है, हर एक इंसान में कोई ना कोई अच्छा ही होती है, बचावारी, कुछ वर्ट जो कि आप अपने answers के अंदर लिख सकते हो, जैसे कि वैगबॉर्ण पॉलें इंटु लाइन आफ थो बेचारा बिकारी है, चोर भी है, नफरत करता है, इ अपने अंदर, self-centered है, तो cynical भी है, opportunistic है, बहुत ही लालची है, उसको डर लगता रहता है कि उसे कोई पकड़ लेगा, बहुत ही miserable condition है, उसकी बचारा खाना भी अच्छे से नहीं खा पाया है, और इसके साथ में कभी-कभी वो redemption चाता है, वो चाता है कि उसे redeem कर लिया जाए उसे बस बचा ले कोई, अंदर ही अंदर वो यह चाहरा है, अच्छा एडला जो की बहुत ही kind है, compassionate है, बहुत ही ज़्यादा modest है, आप देखो कि बहुत ही शर्मीली है, बिल्कुल भी कुपसूरत नहीं है, बिल्कुल माफ करना जानती है, लोगों को convince कर सकती है, उसके पास Life of Mahatma Gandhi यह से लिया हुआ एक excerpt है, इस चैप्टर के अंदर हमें पता चलता है कि किस तरीके से Mahatma Gandhi जी जो है वो इंडिया में आए थे 1915 के अंदर और उसके बाद में एक national convention के अंदर गए और वहाँ पर राजकुमार शुकला से मिले जहाँ उन्हें पता चला कि चंपारन क sharecroppers के साथ में अच्छा नहीं वहवार किया जा रहा है, उन्हें राजकुमार शुकला को बोला कि वो बिल्कुल चंपारन की मदद करने के लिए आएंगे and that is when he decided कि वो जब क्यालकटा जाएंगे तो वहाँ से वो चंपारन के लिए निकलेंगे, वो क्यालकटा जाते हैं उ इन सारे लोगों को टेरंस बना के यूज किया जा रहा है, जर्मनी से सिंथेटिक इंडिकों की खबर मिलते ही, उनको पता था, ब्रिटिश को पता था कि उन्हें इससे कोई फायदा नहीं होने वाला, इसके लिए उन्होंने सोच्या कि क्यों ना जाते जाते और पैसा बना लॉक्त बिल्कुल मदद ही नहीं कर सकती है, अगर पूरे इन्फरमेशन कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा बुली किया जाता है, फिर फाइनली वह इन सारी बुली से हटकर मोती हारी जाते हैं वहां से अपना हेड़कॉर्टर बनाकर काम करना श जाओंगा चंपारन छोड कर अगले ही दिन उन्हें कोर्ट से बुला लिया जाता है, कोर्ट के कोर्ट इस तरीके से इतने सारे लोगों का समर्तन देखकर हिल जाता है, एकदम से फ्योरी और ये इनसान कौन है, गांदी जी वहां जाते हैं और जाकर बोलते हैं कि मैं नैश सारे के सारे लोग उनके सपोर्ट के अंदर आते हैं और उन्हें लगता है कि चंपारन की बैटल तो वो जीती गए, केस वापस ले लिया जाता है, और सर एडवर्ड गेट जो है, वो डिसाइड करते हैं कि कमिशन बैठेगा, जिसके अंदर इस सारे के सारे लोग एक साथ बैठ जाएंगे, किस की गलती है, कमिशन बैठता है, एक रुपया देने के लिए अगरी नहीं करते हैं, बर गांदी जी उन्हें कैसे जैसे 25% देने के लिए अगरी करवा देते हैं, इस 25% पैसा रिपंड के साथ में वो अपनी इज़्जत भी यहां पर देते हैं, जैसे क गांदी जी ने प्रिडिक किया था, वो एस्टेट हमारे अपने लोगों के पास वापस चले जाते हैं, ऐसे थे गांदी जी गांदी जी को बड़े बड़े सल्यूशन जिन सब में इंटरस नहीं था, वो एक एक इंसान की जिंदगी जो है, डेली लाइफ की प्रॉब्लम क को सॉल्व करना चाते थे, एक एक इंसान को प्री करना चाते थे, तक ही पूरा का पूरा देश प्री हो जाए, उनके लोगों के साथ थी, अब्स्राक्शन के साथ, उनकी कोई लोयल्टी नहीं की, जैसे इसलिए उन्होंने जब देखा कि चंपारन के अंदर सोशल और कुल करने के लिए तो गांदी जी उन्हें समझाते हैं कि तुम सच के लिए लड़ाई कर रहे हो तो तुम्हें किसी और चीज की जरूरत नहीं है, फाइनली यह चीज हमें पता चलती है, हमें यहां पर क्या पता चलता है कि किस तरीके से एफेक्टिव लीडर्शिप के चलते हम किसी भी जंग को जीत तकते हैं, यहां पर injustice के बारे में बात की गई है, जो sharecroppers के साथ हो रही थी, हमें डर के खिलाफ कड़ा होना चाहिए, एक साथ कड़ा होना चाहिए, triumph of civil disobedience कि किस तरीके से हम लोग यहां पर civil disobedience किये थे और पहली बार modern India के अंदर वो जीता था, इसक को आप अपने answers में लिख सकते हो, advent, cheat, synthetic indigo, it's some, conflict of duties, depositions, alleviate, intertwined, then इसके बाद में pacifist, self-reliant, इन words से अपने answers को और भेतर बना सकते हो, मात्मा गांदी जी आपको एक character यहां पर देखने को मिलेंगे, जो सबसे important है, leader है, इसके साथ में brave है, practical है, diligent है, आद दूसरों के बारे में सोचते है, nationalist है, एक advocate है, politely बात करते हैं, भरोसा रखते हैं, सच के अंदर humble है, human beings के लिए loyal है, self-reliance में बरोसा रखते हैं, जबकि राजकुमार शुकला की अगरम बात करें तो राजकुमार शुकला determined है, perseverance हार नहीं मांते है, resolute है, हाँ पड़े लिखे नहीं है, गरी अगरिफिकल अकाउंट है, यहाँ पर my years with boss का यह एक एकसर्प्ट है, जहाँ पर वो जेमिना इस्टूडियो के अंदर अपनी जिंदगी बारे में बताते हैं, यहाँ पर असो का मित्रन बताते हैं, किस तरीके से जेमिना इस्टूडियो नाम का एक स्टूडियो हुआ करत बताया जाता है, जबकि हांज जो सारे क्राउड को मेंक उर्श कलाई करता है, जैसे यह रचासी पोएर्ड हो सकता था टार, पर सैष्क फिल से चूनल ले गया है क्योंकि यह सब कुछ सुबू का मल गया है, और शुबू को इसलिए मिल गया है क्योंकि यह एक ब्रामिन है तो उसे चिर्ती सुबू से कोटा मंगलम सुबू की एगर हम बात करते हैं तो कोटा मंगलम सुबू यहां पर बहुत ही ज़ादा फेमस था, क्योंकि वो बहुत मदद करता था, वो चापलूस तो था ही, क्योंकि वह चम्चा गेरी करकर के आगे बढ़ता था बुए इसके साथ सात में वह बहुत इनुवेटिव भी था उसके पास में हर चीज़ की आइडियास थे वह दूसरों से काम जरूर कराया गरता था पर दूसरों की मदद के लिए हमीशा ख़डा रहता था यह कोटा मंगल जाता है कि किस तरीके से फ्रैंक बख्मैन की मौरल रियामर्मेंट आर्मी जो है वो जैमिना स्टूडियो के अंदर आती है और आकर वहां पर अपने दो प्लेस के तुरू यू नो लोगों को थोड़ी सी मौरल वालियूस देती हैं उनके सेट उनके कॉस्ट्यूम इतने साथ इंट्रेस्टिंग होते हैं कि सारे लोग उन्हें कॉपी करने लग जाते सालों बादस्तों का मितरन को पता चलता है कि यह जो रियामर्मेंट आर्मी है यह अक्चली कम्यूनिजम को काउंटर करने के लिए यहां पर आई ती तो नहीं यूज़ फील होता है इसके बाद में स्टीफन स्टेंटर वहां पर आते हैं लोग उनको गुमनाम समझते हैं पता ही नहीं है कौन है वह आते हैं आकर स्पीच देते हैं सारे लोग एकदम बैफल रहते हैं उन्हें समझ भी नहीं आता वो क्या खेर है एक मिस्ट्री रह जाती है वह बड़ उसके बाद में असोक चली जाते हैं उसके बाद में वह थोड़ी बहुत कभी कुछ किताब कुछ भी सब्सक्राइब लेते रहते हैं तो एक बार उन्हें 50 पैसे के अंदर किताब मिल रही होती है तो वहां पर उन्हें स्टीफन स्पेंडर का नाम देखने को मिलता है वह किताब बताती है कि किस यह सारे के सारे लोग जो है वह कम्यूनिजम में गए और निकले तब जाके उन्हें पता चलता है कि अच्छा सीफन स्पेंडर भी यहां पर कम्यूनिजम के बारे में बात करने आए थे तो आपको यहां पर देखने को मिलेगी काउंटर कम्यूनिजम की लड़ाई आपको यहां पर पता चलती है आपको सबसे जादा इंपॉर्टन स्टीफन स्पेंडर जोकी एक मिस्टीरियस पोईट है यह भी यहां पर देखने को मिलता है आप वर्ट यूज़ कर सकते हो हैं लाइटेंड इंप्रॉविडेंट कम्यूनिस पैफलमेंट एमिनेंट इन शब्दो निकालता रहता है कोटा मंगलम सुबू नंबर टू है चीरफुल है रिसोर्सफुल है चारिटेबल लविंग एक बहुत है पोईट है नॉवलिस्ट है चमचागिरी करता है इनोवेटिव है इंप्रोविडेंट है बिल्कुल नहीं सोचता है कि मेरे पास कितना पैसा बचे कडिव का यहां पर तीम की अगर हम बात करते हैं पूरे पूरे चैप्टर के अंदर पहले पार्ट के अंदर इह बताया गया कि इस तरीके से उसके पॉजटिफ सैड में बताया हुआ सब्सक्राइब कि लोगों की प्राइवेट लाइफ के अंदर एक इंट्रूजन है एक दखल अंदाजी है यहां पर बहुत सारे लोग इसके लिए आवाज उठे आते हैं और उन बहुत सारे लोगों में आते हैं विए स्नाइपॉल लुइस के रॉल डूडियार किप्लिंग इजी वेल्स, सॉल बिलो, डैनिस ब्राइन, इस सारे के सारे लोग जो है यहां पर बताते हैं कि किस तरीके से इंटर्व्यू जो है उन्हें वूड कर देता है उन्हें घायल कर देता है इसके बाद में दूसरे पार्ट के अंदर यह पता चलता है कि उमबर्टो इको बहु जो है वह बहुत ही अच्छे एक स्कॉलर है सेमियोटिक्स के इसके साथ में आप देखो कि वह प्रोफेसर है युनिवर्सिटी पे नॉवलिस्ट है बहुत ही पोलाइट है हमबल है डाउन टू अर्थ है उनका फिलोसिफिकल इंटरस्ट आपको देखने को मिलेगा यहां प अम्माल की नॉवल लिखी है जिसका नाम है देम आफ दरोस जो की फेमस हो गई है दस से पंद्रा मिलियन कॉपी वहां पर बेची है और इसी वज़े से उनका इंटर्व्यू जो है वह लिया गया है तो हम लोग इस चैप्टर से क्या सिखते हैं चैप्टर से सीखते हैं कि और रिखते हैं कि किस तरीके से एक तरफ इंटर्विउ की तरीफ्य हो रही होती है दूसरी तरफ इंटर्विउ की नेगेटिव बाते हमें पता चलती है और साथी साथ में हमने यहां पर अमबर्टो इको का इंटर्व्यू भी देखा कुछ वह जिनका आप इस्तमाल कर सकत और यहां पर आपको सचमें इमाजिन करवाया जो सोफी इमाजिन करती है सब्सक्राइब है अब सब्सक्राइब अब वुटीक खोलेगी एक मैनेजर अक्टरस बनेगी या फिर हम कह सकते हैं कि उसको यह उमीद है कि वो एक दिन जो है पैसे वाली बनने वाली है और देश का और सिटी का सबसे बड़ा बुटीक खोलने वाली है और वो अपने घर वालों से इतनी ज्यादा पर किसी को सोफी की बात पर खरकीन आये तो कैसे आये क्योंकि सोफी तो बहुत ज़्यादा वाइस बनाती है यहां पर यह बनाती है कि एक दिन बाजार में खड़ी हुई थी और उसे डैनी कैसी पर पूछा अकीकत ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी डैनी कैसी को उसने सिर्फ और सिर्फ साटरड़े को एक मैच के अंदर देखा था एंड डाट वस इट जैन्वी जो कि उसकी बेस्ट प्रेंड है बहुत ही जादा डाउन तू अर्थ है बहुत ही जादा रियलिस्टिक है वो से जब इसके बारे में पूछती है तो वह उसे भी जूड बोलती है इसकी बा करता है कि उसकी भाई को वह क्या जवाब देगी सारे लोग हमीशा उसे जूटा मानते हैं कभी उस पर यकीन नहीं करते और अब तो मुझ पर वह बिल्कुल भी यकीन नहीं करेंगे यह सोचते सोचते जब घर जा रही होती तो फिर से इमेजिन कर लेती है कि कि इतना लेकर किस तरीके से लोग खुले आँखों से सपने देखते हैं यंग जैनेटेशन कितनी अस्पिरेशनल हो सकती है अनफुल्फिल प्रॉमिसेज और ड्रीम का दर्द क्या होता है फैमिली की रिलेशन्शिप के बारे में यह बात करता है अटेंशन सीकिंग के बारे में बा से को सो दूर है वाइल स्टोरी बनाती है अटेंशन सीकर है अकेली है बिल्कुल भी सेंसिबल नहीं है डैनी कैसी से प्यार करती है बहुत ही बहुत है और बहुत ही जादा इमोशनल है आप यहां पर वर्ट का इस्तमाल कर सकते हो जैसे की बुटीक हो गया इंकॉंगरी हो गया अरकाड हो गया प्राड़जी हो गया नोजी हो गया पैंग्स ऑफ डाउट हो गया नेक्स माइट 66 जिसे कमला दास ने लिखा है उसकी खास बात यह है कि एक एंजाम्मेंट है और चौदा लाइन के अंदर उसे कंप्लीट कर दिया गया इसकी खुबशूरती इसकी सिम बहुत ही ज़्यादा दुख भरा हो सकता है और अपने अपको डिस्ट्राक्ट करने की कोशिश करती है नहीं हो पाती है जब अपनी मम्मी को देखती है तो देखती है किस तरीके से वह उदास हो चुकी है उनका चाम जा चुका है ऐसा लगता है जैसे कि जब वापस गुडबाई बोल देती है यहां पर हमें पता चलता है यूमन रिलेशन्चिप कितनी ज़्यादा कॉंफ्लेक्स हो सकती है किस तरीके से रिस्पॉंसिबिलिटी में कॉंफिक्ट आ सकता है कि यह करू यह करू एजिंग एक रियल चीज है यह में पता चलता है दुनिया का ए चाप चैंट करें यहां पर आपको बहुत सारे पोटिक डिवाइस देखने को मिलेंगे जैसे से मीली देखने को मिलेगा हर फेसे आशन उलाट और दा ऑप्र चॉर्प्स में पर सॉनिफेकेशन देखने को मिलेगा यंग तोण्री यंधी स्ट्री एपैल्ट यहां बीट प आपका जो पॉँआ कि इंगे बताते हैं कि लोगों को जीतने की इतनी होड होती है कि उसके चक्कर के अंदर हम खुद को दूसरे को डिस्ट्रोई करने लग जाते हैं ऐसे में क्या होता है इसे में बहुत सारे लोग जो शायद वार तो कर देते हैं कभी nature की against कर देते हैं कभी लोगों की against कर देते हैं और जीद भी जाते हैं पर हार जाती है तो humanity हार जाती है तो इसलिए एक minute लेना चाहिए अपने आप में introspect करना चाहिए जानने की कोशिश करनी चीए कि आज हम जो कर रहे हैं वो कर क्यों रहे हैं अगर अपने आपको एक्जामिन करेंगे तो शायद हम देख पाएंगे कि हम लोगों ने अपने आपको और डूसरों को कितना जाधा डिस्ट्रॉय कर दिया यहां पर बात हो रही है कि जो तुमें कर करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि रियलिस्टिक स्टैंडर किया है तुम क्या करना चाहते हो और अगर तुम से नहीं होता है तो तुम अर्थ से चीज सीख सकते हो यहां पर यह तीम के अंदर बताया हुआ है कि कि इंट्रोस्पेक्शन कितना जदा important है यह तो रिवाइस तो यूज आपको देखने को मिलें जैसे वीवफाल में अनगो आपको देखने को मिलेगा आंप के अंदर पन देखने को मिलेगा विडाउट का repetition देखने को मिलेगा sudden Strangeness के लिएक है और आपको देखने को मिलेगा पर तोनिपरिकेशन अगर आधिंग व्यूटई की बात पी चाय तो इसे जॉन कीस ने लिखा है और जौन कीट्स ने इस पोवम को लिखा है इसकी खास बात यह है कि ग्रीक लेजन से आती जिसका नाम है एंडी मयॉन और उसका यह एकसर्प्ट है एंडी मयॉन नाम का एक शेफर्ड वा करता था जिसने मून गॉर्ड़स सिंथिया को देखा था और उसका जैसे उसने पीछे किया पीछा किया त कि अधम नेमें अनल दिमाग एक इसा इंपर लेकर आता है कि उसे बाद में कभी भी भी नहीं जितनी बार सूच जाएंगे उतनी बार वह में खुशी नहीं खावेंगी उन्हा नहीं होती है वह शीण बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएंगी एंड़ गईंडेश्ं लिखा जान देते हैं कि आपके चीज़ेंग कोई बात नहीं तुम फिर उठोगे यहां पर बहुत सारी चीज़ेंगे जो प्रोट जादा है कि अपने देश के लिए जान देदेते हैं उनकी तो अब शहीद होना भी कितना ज़्यादा घुबश्याइंगे हुआ है और यह सब कुछ हमें प्रोवाइड किया भगवान जी ने तक इसे एक तरफ अगर हम चालेंज को फाइट कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उन्हें फाइट करने की हमें हिम्मत भी मिलते जा रही है तो हमें पता चलता है यहां पर कि खुपसूरत चीज़े जो होती है व अब करती है और रवी रदिंग नदर इंवरजन देखने को मिलेगा इमजरी देखने को मिलती है फ्लावरी बैंड में सं में मून मेंट में ट्रीज में डइपटविसमें कंध अब्सक्रोव कौनिंग के अनधरहौत जिसको रॉबर्ट प्रोच ने लिखा है रॉबर्ट फ इस चीज के बारे में बात करते हैं, बात करते हैं कि किस طरीके से दुनिया दो भागों है, एक साइड जहां पर आपको ऐसे लोक देखने को मिलते हैं, जिने भगवान ने बहुत कुछ डिया है, बहुत सरी opportunities दिये, दूसे तरफ ऐसे लोक देखने गाता है, जिनके पास दो व सब्सक्राइब जो हम लोग उनके करते हैं, क्या हम एक बार अपने फायदे के बारे में ना सोचके, उनके फायदे में नहीं सोच सकते, क्या हम लोग एक छोटी सी help उनके नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी छोटी help भी उनके लिए बहुत बड़ी हो सकती है, यह chapter बस यह पोवम इसी बारे में बा परपेच्वल स्टेट ऑफ पावर्टी की सद्रीके से गरीबी जो है वह परपेच्वल है हेलपलेसनेस ऑफ दपूर के बिचारे उनको आप नहीं मतलब वह बिचारे ऐसे हो गए कि उनकी मदद आप करो पर उनके पास में और कोई चारा ही नहीं है इनोसेंस और उनका विलपावर उनका होप जो है वह यहां पर दिखाया जाता है कि हर बार उम्मीद उनकी टूरती है पर फिर भी वह खड़े हो जाते हैं यहां पर आपको कुछ poetic devices देखने को मिलेंगे जैसे की contrast देखने को मिलेगा little old house की अंदर और new shed की अंदर personification देखने को मिलेगा roadside stand में, alliteration देखने को मिलेगा pathetically pled में, metaphor देखने को मिलेगा flower of cities में transfered epithet देखने को मिलेगा polished car, traffic में और और में देखने को मिलेगा anaphora, alliteration और oxymoron दोनों देखने को मिलेगा greedy good doers और beneficent beast of pay में transfered epithet देखने को मिलेगा selfish cars के अंदर next आपकी poem है Aunt Jennifer Stiger जिसे Adrien Rich ने लिखा है किस तरीके से पूरी की पूरी society जो है male dominating patriarchal society जो है वो एक औरत को victimize करती है उसकी चुप्पी का कारण बन जाती है वो अपने desires को अपने freedom को विल्कुल भी नहीं attain कर सकती है वो इतना free नहीं रह सकती है और इस poem के अंदर हमें यह भी बताया गया है कि किस तरीके से सिर्फ daddy है जो हमें उससे free कर सकती है इस poem में बताया गया है कि किस तरीके से Aunt Jennifer जो है वो अपने desires को tiger के रूप के अंदर बनाने की कोशिश तो कर रही है पर यह जो burden है उनके responsibilities का society का husband का यह उन्हें वो करने नहीं दे रहा शायद मरते वक्त तक भी यह वो नहीं कर पाएंगी हमेशा वो जूड़ी रहेगी उस अंगोटी के साथ में जो कि उनके उपर यह pressure डालता रहता है उन्हें suppress करता रहता है शायद वो तो एक दिन मर जाएगी पर उनके टाइगर इसी तरीके से प्रांस करते रहेंगे वो निडर रहेंगे वो करिजियस रहेंगे वो फ्री रहेंगे इसका तीम है मेल डॉमिनेंस इसके साथ में हमें पता चलता है और्तों को विक्टिमाइज यहां पर किया गया है और बताया गया है कि किस तरीके से लोग मर जाते है पर उनकी आर्ट सदेव ही जिन्दा रहती है आर्ट जैनिफर यहां पर सिंबॉलिजम है ब्राइट टोपाज मेटेफर है दे दे में आपको आनफोरा देखने को मिलेगा फिंगर्स लट्रिंग में अंकल्स वेडिंग ब इसके साथ में तर्ड लेवल की अगरम बात करें तो इसे जैक फिनी ने लिखा है जैक फिनी ने इसे साइफाइ जॉन्रे में लिखा हुआ यह ओपन एंड़ है आप अपने आप से इंटर्परेट कर सकते हो यहां पर प्रोटाइगनिस चार्ली है चार्ली जो की दुनिया स थक चुका है खतम हो चुकि है उसकी सारी के सारी उमीदे इस दुनिया से क्योंकि दुनिया ने आखिरकार किया ही कि यह दुनिया सिर्फ और सिर्फ आपको वरी देती है इन्जिक्यॉरिटी देती है दुख दर देती है और वह प्रेजेंट में रहना ही नहीं चाहता है वह एकदम से गुम जाना चाहता है उस टाइम में जब यह सारी चुम्ताई नहीं हुआ करती थी और वह हलुसिनेशन चुरू कर देता है उसके द्वार उसके लिए द्वार खुल जाते है टाइम ट्राइवल के एक बार की बात है कि वह घर जाना चाहरा होता है इतने में थर्ड के अंदर चला जाता है जहां की दुनिया एकदम ही अलग होती है क्योंकि वह 1894 में ट्रावल कर लेता है उसे वहां जाना होता है क्योंकि वह 1894 के गेस्बग में जाना चाहता है जहां पर लाइफ कितनी पीसफुल थी वह बहुत ज्यादा दूर था उसकी टिकेट लेना चा सब्सक्राइब के अंदर एक ऐसा और पर नहीं था अभी तक उसने सारे स्टैंप को अच्छे से देखा हुआ यह उन्वलॉप नहीं था उस ऑन्वलॉप को जब वह खोलता है तो चिट्थी उसके दोस्ते मिली होती है जहां पर बताया जाता है कि वह जो है उसका दोस्त य पर बाद में आता है आपके और आपको देखने को मिलेगा चार्ली चार्ली जो है कि सबसे ज़्यादा इंपोर्टन क्यारेक्टर है अब यह important character है इसके अंदर आपको modern man देखने को मिलेगा यह modern man है एक dreamer है, escapist है, imaginative है, stamp collect करता है, बहुत ही unhappy है, simple है, अपनी wife को बहुत पसंद करता है, insecure है, यहनों से एक idyllic world चाहिए, एक ऐसा peaceful world चाहिए जिसके अंदर यह सारी के सारे problems ना हो and बहुत ही जदा observant है, छोटी छोटी डीटेल भी हमारे तक लेकर आता है, यहाँ पर आप शब्स का इस्तमाल कर सकते हो, जैसे की third level, third level, यहाँ पर हर जगे यूज आएगा, इसके साथ में escape जो है, वो एक ऐसा word है, जो कि आपको हर जगे पर use करना पड़ेगा, इसके साथ हमें आप चाहो तो यहाँ पर hallucination का इस्तमाल कर सकते हो, यहाँ पर हमें पता किस तरीके से वह imagination पर करे जा रहा है, यहाँ पर आपको यह भी पता चलेगा कि आप र्यालिटी वर्ड का इस्तमाल बार बार यहाँ पर कर रहे होंगे, कि किस तरीके से आपकी reality बहुत हाश हो सबस्क्राइब ट्राइवल आपका जो थीम है वो कई ना कई यहां पर रिफलेक्ट होता रहेगा इसके बाद में नेक्स आपके लिए आता है टाइगर किंग को किस ने लिखा है कलकी ने लिखा है यहां पर आपको खास बात यह कि सेवरल इंस्टेंस ऑफ सेटायर देखने को मिल जाएंगे क जलकी ने यहां पर एक ऐसा चैप्टर लिखा है जिसके अंदर बताया गया कि किस तरीके से घमंडी किंग होता है जिसके बच्पन के अंदर एक बविश्य माने की जाती है कि भाई जैसे तू बड़ा हो जाएगा तो तेरे को टाइगर मार देंगे अभी ऐसे में सोचता है जैसे के सारे टाइगर को मैँ ही पहले मार दूं तो मुझे कौन मारेगा इतने में उसे सौ ओवा टाइगर तेरे और 100 टाइगर मारने के लिए निकल पड़ता है सब्सक्राइब और जादी भी ऐसी जगे पर करता है जहां बहुत ज़ादा और बाकिके टाइगर भी मार लेता है टोटल 99 टाइगर मारने के बावजूद अभी भी उसे डर है क्योंकि एक टाइगर अभी उसे नहीं मिल रहा हो वो कैसे उस टाइगर को दूंडे, फाइडली उसका जो सेक्रेटरी होता है, दीवान होता है, वो उसकी एंग्जाइटी को देखकर एक टाइगर जो है, एक दू से उठा कर लेकर आता है, वो उस टाइगर को शूट करता है, ऐसा लगता है उसे कि वो टाइगर मर गया है, पर पसल में वो टाइगर मरा नहीं होता है वो अराम से उसका जश्ण मना रहा होता है और इतने में अपने बेटे के साथ में खेलते खेलते उसके हाथ के अंदर एक टॉय टाइगर से युनों इबास पस जाती है उससे ऐसा लगता है कि जादा कुछ बात नहीं उतार के फेक देत जाती है उसको operate करना पड़ता है और operation successful हो जाता है क्योंकि उसकी death हो जाती है आप किस तरीके से 100 टाइगर ने अपना रिवेंज यहां पर ले लिया होता है तो आपको पता चलता है कि किस तरीके से पावर और लाइफ दोनों ही transient है किस तरीके से एक इंसान अपने destiny से नहीं और रहें characters के अंदर आप देखोगे Tiger King जो है सबसे important character है arrogant है proud है gullible है egoistic है आपको cynical देखने को मिलेगा condescending है अपने आपको सोचता है कि prophecy को wrong truth कर पाएगा careless है negligent है अपने state के towards opportunistic है stubborn है determined है आप यहां पर prophecy रूमर 100 टाइगर astrology प्रोक्लमेशन अनपोर्सीन हर्डल अग्जाइटी प्रोसेशन क्राफ्मेंशिप और revenge इन सारे words का इस्तमाल कर सकते हो अपने answers को लिखने के लिए इसके बाद में आता है journey to the end of the earth जिसे किस ने लिखा है त जाता है कि टिशानी दोशी अक्चली स्टूरेंट अनाइस प्रोग्राम नाम के प्रोग्राम जो कि Canadian जी और ग्रीन ने शुरू किया ता उसके तरह जाती है जहां पर जाकर रियालाइज होता है कि अन्टार्टिका कितनी प्योर जगें यहां पर तो यूमन आई नहीं है इ इसके टुकड़े फिर हो गए थे इसी वज़े से बिचारा एंटार्टिका एकदम थंडा बन गया और एकदम नीचे रह गया साउट पोल में रह गया इसकी बाद में उन्हें पता चलता है वह में बताती है कि कैसे सारी चीज़ एकदम अच्छी जा रही थी पर इस जियो लॉजिकल क्लॉक में यूमन बिंग्स की एंट्री हुई और हमने मात्र बारहाजार साल के अंदर अंदर जो की कुछ सेकिंड हैं जियो लॉजिकल क्लॉक में ऐसा खतरनाक तबाई मचा दिया है कि हम लोग क्लाइमेट इक चेंज इस ग्लोग इन सारी चीज़ों के तरफ ज यह प्रोग्राम इसी चीज़ पर फोकस करता है कि ऐसे अमीर अमीर लोग रिटायर लोगों को वहां ले जाने से तो अच्छा है कि चोटे बचों को वहां लेकर जाया जा सके तकि वह अब्सॉर्ब लर्न और एक्ट कर सके क्योंकि वही तो प्यूचर पॉलिसी मेकर होंगे और उसके बाद में वह यह भी बताती है कि किस तरीके से अगर आप एक बार एंटार्टिका चले जाओगे तो आपके अंदर से अंटार्टिका नहीं जाएगा एंटार्टिका की बायो डाइवर्सिटी इतनी जादा सिंपल है कि जब आप वहां जाते हो तो आपको आपको देखने को मिलेगा प्रिस्टीन एंटार्टिका यूवन इंपक्ट प्लानेट पे प्रेजेंट पास्ट फूचर सब कुछ आपको महां मिल जाएगा किस तरीके से यूथ जो है वह एक्शन टेकर होते हैं फ्यूचर पॉलिसी मेकर होते हैं आप यहां पर वर्ट का इस्तमाल कर सकते हो जैसे कि आइसोलेशन गोंडवाना ड्रेक पैसेज चिलिंग प्रॉस्पेक पिंग फॉंग बॉल प्रोग्नॉसिस रकस पॉलिसी मेकर्स एपिफिपनी तो इन सब का इस्तमाल कर सकते हो आपको इंपोर्टन क्यारेक्टर यहां पर तिशानी दूशी दे इंडिया कैसे ने क्या किया उसकी बात कि जाती है तरह याँ की अप ने के अंदर इसे लिखा गया है प्रोटागनिस्ट आपको यहां पर सदाओ देखने को मिलेंगे यह चैप्टर के अंदर बताया जाता है कि डॉक्तर सदाओ जो की सर्जिन और एक साइंटिस्ट है और वर के टाइम में ट्रूप के साथ में नहीं गए है और जेपान के अंदर ही जीवन के अंदर पता नहीं उनका क्या हुआ होता तो यहां पर सोच रहे थे किस तरीक इसे बाइचांस महाना से मिल गया और फाइनली वहां पर हाना भी आ जाती है एक मोमेंट वो शेयर कर रहे होते हैं इतने में एक इंसान जो है वो आतावा दिखता है वो इंसान उन्हे रियलाइज होता है कि यह तो एक अमारिकन भी है यह प्रिजनर ऑफ वार जिसने भागने की कोशिश कियोगी और इसी वज़से से गोली भी लग गई है यह रियलाइजेशन यहां पर करने के बाद में वो डिसाइड करते हैं कि क्योंकि इंसान के जख्मी है इसकी वज़से यह मानना होता है कि वह अमेरिका में इतने दिन रहे हैं कि उनके अंदर एक स्वाप्स पॉनर अमेरिका को लेकर डेवलाप हो चुका है सब्स बात से बिल्कुल कुछ नहीं होते हैं और गहर चोड़ कर चले जाते हैं साथमे दिन जेनरल की तबियत खराब हो जाती है और इस वज़े से वह बोलता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा मैं उस इंसान को खुदी मरवा दूंगा वह यह प्रॉमिस तो कर देता है बट वह मारवाने के लिए इतने सारे लोग जो है उन्हें भेजता नहीं है इतने में सदाव तीन दिन तक इंतजार करते है उन लोगों का आने का कि वो आएंगे और वो आकर उस P.O.W. को मारेंगे बट जबकि कोई आता नहीं है तो वो डिसाइड करता है कि क्यो नहीं इसे मैं ही भगा दू वो सारे अरेंजमेंट्स कर देता है उसे तयार करता है उसे बोलता है कि तुम्हें यहां से जाना पड़ सदाल ने रिजोरणस देता है कि कोई दिक्कत नहीं है मैं किसी के सामने अपना मून नहीं को लूँगा जैनरल करने की बात करते हैं जैसे उसने यह देख लिया है कि वह इनसान वहां पे अब जा चुका है वह एकदम सेफ है तो सदाल को सब कुछ मिल गया है वाल सकी दिन वो वेरंडा में खड़ा होता है और वहीं देख रहा होता है जहां से इंसान आया था उसके सामने सारे के सारे वो लोग आ जाते हैं जो सारे लोगों ने उसके साथ में डिस्क्रिमिनेशन किया था उसका उसके अंदर गुस्सा भढ़ जाता है अब आपको यहां पर तीम में उपर उठते हो छोटी छोटी चीजों से और हुमानेटी को सबसे उपर रखते हो प्रेजिडिस जो की वार क्रियेट करता उसके बारे में बताया गया है बताया गया है कि कितना सदा एथिक्स जो है वो मेडिकल प्रॉफेशन के साथ में जुड़े हैं साथी साथ में से उपर उठेव हैं अंदर उनके इंसानियत है केरफुल है डिलिजेंट है अपने फैमिली को पहले रखते हैं एथिकल है डेरिंग है जैबकि अगर हम हाना की बात करते हैं तो हाना कंसिडरेट है प्रूडेंट है एक अच्छी वाइफ है सपोर्टिव भी है जेनरल की एक सब्सक्राइब को लिख सकते हैं नेक्स अपसे इंपोर्टेंट चैप्टर आपका है ऑन दे फेस और इसका है यहां पर प्रोटागनिस्ट आपको डेरी और मिस्टर लैम देखने को मिलेंगे डेरी जो की 14 साल का बच्चा है मिस्टर लैम के गार्डन के अंदर एंटर कर द तबाह हो गई है जिन्दगी पूरी तरीके से खतम हो गई है अब ऐसे में डेरी को मोटिवेट करते हैं मिस्टर लैम उसे बताते हैं कि ऐसा नहीं है यह सब कुछ पर्सेप्शन से होता है मिस्टर लैम उसे उसे नया नजरिया देखते हैं देते हैं दुनिया को देखने का एक नया perception देते हैं उसे बताते हैं कि कितना important है लोगों से प्यार करना भगवान की हर चीज को जो भगवान ने बनाया है उससे प्यार करना अपने आप से प्यार करना अप जैसे उसे accept करना अपनी खामियों को भी accept करना क्योंकि वही आपको इनसान बनाता है यह कैसी दुनिय और दुम्हें दुम्हें लोगों से डरने जरुरत नहीं है लोग जो कहीं उन्हें कहने गहां तुम खुलकर जीयोग और कईना कहीं यह चूझाते हैं और कानों की बीच में में नहीं सोचता है अब वो इस बारे में सोचता है कि अगर Mr. Lamb जो की टिन लेक के साथ में जी रहे है इतना टाइम उन्होंने अपने आप निकाला है इतने सारे लोगों को फेस किया है उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता कि लोगों ने क्या कहते हैं तो मैं भी ऐसा कर सकता हू हो Mr. Lamb के पास में चला जाता है Mr. Lamb सब तक गिर चुके होते है यूँ आपल तोरते-तोरते उनके साथ एक आकसिदेंट हो जाता है उनकी लेडर स्लिप हो जाती है उनकी मौत हो जाती है डैरी वहां पर जब एंटर करता है Mr. Lamb को अपनी गोध में रखता है और बहुत दोस्तो वो वापस आया था पर Mr. Lam उसे देखने के लिए जिन्दा नहीं रहे थे Mr. Lam ने कितना इंपक्ट जो है डैरी की जिन्दगी पर डाला डैरी की जिन्दगी यहां पर बदल दिया डैरी की जिन्दगी का टर्निंग पॉइंट बन गया है Mr. Lam से मिलना तो यहां पर हमें पता चलता है कि किस तरीके से लोग जो बिचारे disabilities वाले होते हैं वो बहुत loneliness और mental pain से सफर करते हैं यहां पर एक sense of loss involved है आपको देखने को मिलेगा कि यह कहानी isolation और alienation की है यह society जितना जादा शायद physical pain किसी इंसान को नहीं होता यह society उसे alienated feel करा करा कि उतना pain दे देती है किस तरीके से हर चीज़ के towards हमारा perception बहुत matter करता है और appearance positivity के बारे में भी यह chapter बात करता है कि आप जैसे दिखते हो आप जैसे भी हो आप best हो आपको देखने को मिलेगा character की अगर बात करते हैं मिस्टर लैम के तो बहुत ही पर्सेप्टिव है वाइस है यह उनका एक तिन लेग है experience है mature है lonely है optimistic है nature को पसंद करते हैं बहुत ही open है बहुत ही friendly है peculiar बाते करते हैं बहुत ही understanding है सब्सक्राइब बहुत ही positive है डेरी के गर हम बात करते हैं तो वह बहुत ही hesitant है चाहता है उसका फेस जो है वह जला हुआ है शाय है लोगों की तरफ बहुत ही बिटर है सब्सक्राइब लोगों को प्लीज करने में ज्यादा भरोसा रखता है हर एक चीज जो सुनता है उस पर यकीन कर लेता है कुछ स्वेशल ओन करना चाहता है अपने जिंदगी के अंदर अच्छा यहां पर कुछ आपको वर्ट आंसर में लिखने चाहिए वह स्टार्ट पैन मार्जिनलाइज रेस से बिलॉंग करती है उन्हें की ममी से दूर लेकर आया जाता है और वो एक वोर्डिंग स्कूल में आती है पहला दिन उनका बहुत बेकार जाता है जहां पर वो अपने अपने कमफर्ट दूर से निकली वी है वहां पर उनकी उपर और ज्यादा थोप दिया जाता है युनों लोगों के हम कह सकते है युनों डॉमिनेंट कल्चर को अब ऐसे में क्या होता है सबसे पहले तो उन्हें पूरा का पूरा रूल से खिलाया जाता है जिसको देखकर तो रोई देती है कि किस तरीके से हर एक गंटी के साथ में कुछ ना कुछ करने के यह activity है उसके बाद में उनके सुनने में आता है कि उनके बाल काटने की प्लानिंग हो रही है उनके culture के इंदर बाल काटना एक बहुत ही गलत अक्ट होता है अगर आप बाल काटते हो आपके घर के अंदर किसी की मौत हुए है वो अपने बाल बिलकुल नहीं कटवाना चाहत और उन्हें पकड़ लिया जाता है उन्हें सरेंडर करना पड़ता है उनके बाल काट दी जाता है जिसके साथ उनका कॉंफिदेंस भी चूर चूर हो जाता है इसके बाद में बामा की स्टोरी में देखते हैं कि एक थर्ड क्लास में पढ़ने वाली बच्ची जो की कि उन्हें होल्ड किया हुए क्योंकि लैंड़ॉर्ड उन्हें बिना चूए उनमें से वदई निकाल रहे हैं उसके बहुत पनी लगता है पर उसका भाई उससे बताता है इसके लिए है कि अगर आप एक लोर कास से बिलॉन करते हो तो अगर आप किसी अपर कास के इंसानों को या उनकी चीजों को अगर चूओगे तो वह पल्यूट हो जाएंगी बामा को यह सुनकर बहुत गुस्ता आता है उसका भाई उसे बताता है कि अगर तुम्हें अपने जीवन के अंदर कुछ अच्छा करना है तो तुम्हें पढ़ाई लिखाई करने पड़ेगी आगे बढ़ना पड़ेगा और तभी जाकर तुम्हारी इंडिगनिटी के तुम्हें चुटकारा मिलेगा तो यहां पर बताया जाता है सबसे पहले कि कैसे मार्जिनलाइज रेस और कास्ट के लिए डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है चाइल्डूर ट्रॉमा के बारे में बताया चाल्डूर अकाउंट शेप कैसे करते हम लोगों को इसके साथ में इन इसके बारे में बताया गया बताया कि बच्चे कितने जादा सेंसिटिव होते अपने सराउंडिंग को लेकर और बैचारे कितना लाउडली रियाग करते हैं तो उनके साथ में इसा नहीं करना चाहिए इवल स्कीम जो पहले चला करती थी अपना कल्चर थोपने की उसके बारे में बताया गया है कि सप्रिंग और उप्रेशन जो है वो कैसे लोगों के साथ में किया जाता है जब लोग ऐसा सोचते हैं कि उनका कल्चर जादा डॉमिनेंट है और वो उनके कल्चर को लोगों को करना चाहिए जितकाल असा का क्यारेक्टर आपको बहुत स्ट्रॉंग क्यारेक्टर देखने को मिलेगा डकूता रेस ते वह बिलॉंग करती है सेंसिटिव है डिपाइंट है मेंटली ट्रॉमटाइजड है रिबेलियस है बहुत ही ज्यादा कल्चिरल है अप्सिनेट है प् गुस्ता आता है बहुत ही अनॉइड है करिजियस और प्रेशन का विक्तिम बनी है वह और बहुत ही चौक जाती है बात बात पे यहां पर उनको यह सारी चीजों के बारे में पता चलता है तो बहुत सप्राइज होती है वर्ट जो कि आपको यूज करने चाहिए चाहो तो नया फॉर्माट उसकर सकते हो चाहो तो ओल्ड फ्रमाट उसकर सकते हो नए फॉर्माट के अंदर नोटेस आपको पहले लिखना फिर आएगा नेम ओफट फिर आएगा डेट बॉड़ी नाम डेजिगनेशन सिगनेचर बॉक्स तो बने गई इधर आए अपका ओल form the dash में readers आ जाएगा that event और organizers के बारे में बताओगे on date बताओगे at time बताओगे in venue बताओगे कि कौन सा venue है और call for action दोगे लोगों को submit करना है नाम देने हैं क्या है और last में लिखोगे for more information contact the undersigned next है आपका invitation आप इसे card में भी लिख सकते हो letter में भी लिख सकते हो card तब बनाया जा जाता है जब किसी एक को लिखना होता है formal invitation third person में लिखा जाता है formal reply first और दोनों persons में लिखा जा सकता है informal invitation और reply पर यह rule apply नहीं होता है ठीक है format अगर हम card के format की बात करते हैं तो यहां पर आपको box बनाना होता है आप नाम लिखते हो host का invitation extend करते हो purpose देते हो invitation का date type menu बताते हो specific information देते हो RSVP लिखते हो अगर आप यहां पर formal invitation letter के format में लिखते हो तो formal letter का format आता है जिसमें आता है sender's address, date, receiver's address, subject, salutation, body, yours और नेम अगर आप informal invitation या reply लिखते हो तो यहां पर informal letter लिखना पड़ता है जिसका format है sender's address, date, salutation, body, yours और आपका नाम यहां पर मैंने आपको सारी क सारी patent bodies भी दे दी है जैसे कि अगर आप formal invitation की body चाते हो तो इस तरीके की आपकी body देखेगी name of the host आएगा will be obliged if guest could spare some time from his or her busy schedule to be reason देना है at event event बताना है to be held on date देना है time देना है venue देना है kindly confirm the acceptance by date देनी है कि जब तक आप accept कर लिजे oblige thank you यह हो गया formal invitation की body informal invitation की body में आ सकता है you know event को describe करो it gives me great pleasure to invite you to event को describe करो venue बताओ date बताओ message दो कि मैं कितने excited हूँ तुमसे मिलने के लिए and finally एक light note पे बोलो do join us I'll be waiting for your reply अगर आप formal reply की body की बात करो तो formal reply को आप third person और first person दोनों में लिख सकते हो यह पेटेंट बॉड़ी जो acceptance और decline की यह third person के अंदर लिखी है यहाँ पर थर्ड परसंट को चेंज करके आप first person में convert कर दोगे तो same body first person में भी आ जाएगी acceptance में अप लिख सकते हो sender का नाम has much pleasure in accepting the kind information of नाम बताओगे host का to the event event दोगे date दोगे thank you इसके बाद में आजाएगा decline decline के अंदर sender thanks host का नाम दोगे for their kind invitation to the event बताओगे date बताओगे इतना ही लिखना होता है क्योंकि 50 word की word limit है इसके बाद में अगर informal reply की body बात करते हो तो acceptance और rejection इसकी body अलग अलग है acceptance में आप लिख सकते हो I have received your invitation for the event to be held on date or time बताओगे at when you बताओगे I am extremely happy to know event के बारे में I would like to confirm my presence looking forward और conclude गर दोगे happy note पे इसके बाद में आप reject भी यहां पर कर सकते हो बोलोगे I feel honored to be invited to attend event बताओगे please accept my thanks and congratulations unfortunately due to some unavoidable previous commitments I shall not be able to attend event बताओगे best wishes all right letter to editor और job application का एक ही format रहता है क्योंकि दोनों ही formal letter के अंदर लिखे जाते हैं यह रहा आपका format sender's address, date, receiver's address, subject, salutation, body, yours और name आपको बता देती हूं कि जब अगर आप letter to editor की body लिखोगे तो याद रखना आप शुरुवात कर सकते हो through the columns of your esteemed newspaper I would like to raise my concern और फिर problem बता सकते हो तीन points यहां पर problem causes, effects इन सब के बारे में बता सकते हो तीन एक point आप solution, suggestion और hope के दे सकते हो and conclude कर सकते हो यह लिखे, I request you to highlight the issue problem in your newspaper job application की patent body आपके लिए मैं नहीं तयार की विये मातर आपको तीन जो है blanks भरने और आपका काम हो जाएगा यह की यह body आप चिपका के आ सकते हो body कैती है in this, this is in response to your advertisement newspaper का नाम dated date लिखनी है I wish to offer my candidature for the position of position लिखनी है I have the required qualification and experience in the said industry I have also attached or enclosed my resume and certificates for your kind perusal I assure you that if selected, I shall work with utmost dedication and sincerity I will be highly thankful to you if you shortlist me for the interview तो सारी बाते जो हमें चाहिए हो हमने यह आपर लिख दिया है bio data के अंदर आपको चार चीजे पका मेंचिन करनी है personal information or contact detail, education, qualification or experience, skills or achievements or reference or declaration यह सब कुछ आपको यहां पर attach करना है क्योंकि bio data एक से ज़्यादा pages में जाएगा box बनाना कोई sense make नहीं करता है इसके साथ में यह याद रखना कि education qualification में जरूर आपको table बनानी पड़ेगी last but not the least आथा है आपका long composition जिसमें आती है article writing format काफी असान है एडिंग डालनी है और byline डालनी है author का नाम आएगा फिर आ जाएगी body जिसको तीन पार्ट में डिवाइड करना है introduction दोगे topic का details के अंदर problems causes issue बताओगे solution conclusion के अंदर solution effects और hopes बताओगे यहाँ पर grammar में आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि first percent pronouns आपको करने avoid direct indirect speech में लिख सकते हो active voice में लिखो simple tense का इस्तमाल करो और simple sentences या compound sentences ही बनाओ ज्यादा complex बनाने की जूरुत नहीं है report दो तरीके की हो सकती है newspaper report magazine report newspaper report आती है तो headline byline के बाद में date place के बाद में body आती है magazine के format में headline byline और body आती है यह हो गया format इसकी body के अंदर introduction में आप फोड़ा issue बताते हो detail में what why when where you know how who whom whose बताते हो conclusion के अंदर experience share करते हो grammar में याद रखना है tense past tense रहेगा voice passive रहेगी speech indirect रहेगी person third person रहेगा और sentences जो है वो आपको रखने पड़ेंगे simple इसके साथ में जो आपका reading comprehension passages है उसके अंदर ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले आपको skim करना है आपके passage को इसके साथ में आपको यहाँ पर first or last paragraph में आपका theme मिल जाएगा इसके बाद में एक एक question के अंदर lead word दूड़िये और उन lead words के according अपने passage में जाकर answers दूड़ियेगा elimination का इस्तमाल कीजेगा तक इसे आपको पता चले कि मैं किसी option को omit क्यों कर रहा हूँ या फिर मैं उसे हटा क्यों रहा हूँ इससे आपको correct option तक पहुशने में आसानी होगी vocabulary वाले questions को करने के लिए किसी भी sentence को अच्छे से read कीजेगा वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि इस word का क्या meaning है जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि वो word वहाँ पर क्यों है और उसी से आप synonym and antonym जैसे questions भी कर सकते हो याद रखिए कि कुछ ऐसे words का खयाल रखिए जैसे की n, a, the, one, two तक कि आपको पता चले कि यहाँ पर marks किस तरीके से allocated होंगे और answers क्या multiple हो सकते हैं या single answers हो सकते हैं तो ये था मेरा पूरा का पूरा English का revision जो मैंने आपको करा दिया ये सारी बाते जो मैंने आपको बताई है आपको याद होनी चाहिए ये चीचीच जो है ये आपको मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम पे जो कि ये learn with shipra और आपको उसका link में दे दूँगी description में तो इसके साथ में अपने English का revision सबसे fastest possible तरीके से कर लिया है I hope आपको ये revision पसंद आया होगा and I wish कि ये revision आपको मदद करें और आपका exam बहुत अच्छा जाए I wish you guys all the very best and also video को like जरूर करिएगा अपने friends तक जरूर share कीजेगा and channel को subscribe कीजेगा अगर इस channel ने आपकी मदद की है तो and I will see you in the next one thank you so much for watching bye bye take care